जी हमाँ दोस्तों आप सभी को क्रिस गेल का वो रिकोर्ड तो याद होगा जिनोंने T20 के एक मुकाबले में 175 अन्मारे थे उजिन उन्होंने 17 चक्के जड़े थे जो इतिहास में एक मैच में सबसे यदा चक्के जड़ने का रिकोर्ड था लेकिन दोस्तों एक और खिलाडी का नाम सामने आये जिसने ODI के मुकाबले में एक ही मैच के अंदर एक ही पारी में 16 चक्के जड़ दिये उसकी टोटल जो पारी थी दोस्तों वह 173 रन की तोफान ही पारी साबित हुई अमेरिका के जस्करण मलोतरा के कारनामे से पहले इंटरनेशनल वंडे किर्केट में एक ओवर में 6 चक्के जड़ने का रिकोर्ड सिर्फ साथ अफरेका के पूर्व सलामी बलेबाज हरसल गिप्स के नाम था यानि कि इस खिलाडी ने ना सिर्फ 16 चक्के जड़े बलकि एक ओवर में 6 चक्के भी जड़े आप सभी को बता दे जस्करण मलोतरा ने पापव निगिनी के खिलाब दूसरे वंडे में एक ओवर में 6 चक्के लगाकर उनके रिकोर्ड की बराबरी कर ली है हरसल गिप्स के इसके साथ साथ अमेरिका और पापव निगिनी की बीच अल अमि चनों में सबसे बड़ा योगदान जस्करण मलोतरा कर रहा जस्करण मलोतरा ने 124 गेंदों पर 4 चोके और 16 चक्के की मदद से 173 रन की नाबाद पारी खेली उन्होंने आखरी यानि की 50 वे ओवर में गोडी टोक की गेंदवाजी पर 6 चक्के भी लगा ऐसी के साथ में अम काना तो दोस्तों हर किसी की बसकी बात होती है लेकिन 6 चक्के कलपना से परे हैं युवराज सिंग ने 20 में लगाए हैं कई और खिलाडी ने 20 में लगाए हैं लेकिन वन डे के फॉर्मेट में जब आपकी पूरी मांसिक्ता होती है कि आपको एक गेंद में सिंगल मिल जाए ने आए थी कि ये 2028 के ओलंपिक में किरिकिट को भी इंकलूट किया जा सकता है तो बाकी देश भी जो बड़ी-बड़ी शक्तियां हैं महान शक्तियां और वैसे भी ओलंपिक में अन्य खेलों में अच्छा करती है तो वह भी किरिकिट के आप फोकस कर रही है निकिसमें देंगे ऐसे तो बहुत मैचे सब देखने को मिलने वाले है तो त्यार हो जाईए कमर की पेटी कस लीजिए क्यूंकि आप किरिकिट का रुख बदलने वाला है हवा कुछ और चल लेए दोस्तों छे छक्के कमाल की बात है कितना पसंद आया ये बताईए दोस्तों हरसल के शक्के नेक्स्ट नैन स्पोर्स की रिपोर्ट